पतन्जले रिशीकुल प्रयाग राज के इस सक्षिक कारक्रम में मैं आप सब का स्वागत करती हूँ रक्षा दो विशे हिंदी भाषा प्रकरण वाक की गठन मौखिक पुना अभ्यास कार है आज आपकी इंदी भाषा कक्षा में आप सब का स्वागत है जैसा कि आप जान रहे हैं कि पिछले तो कक्षाओं से हम लोग इंदी भाषा में पिछली कक्षाओं में पड़े गए पाटों का पुना अभ्यास कर रहे हैं इस बार के प्रक्रण में आपका पुना ब्यास है वाक के गठन, make sentences, कि sentence कैसे बनाय जाते हैं और किसे sentence कहते हैं, किसे वाक कहते हैं, तो आईए देखते हैं कि वाक के किस प्रकार बनाय जाते हैं. वाक के गठन, मतलब कि वाक के को बनाना, शब्दों की जायता से हम लोग वाक के बनाते हैं, वाक की शब्दों के सही मेल और जोड से बनते हैं, जब हम एक दूसरे से बात करते हैं, तो आपस में कई तरह के वाक बोलते हैं और अपनी बात दूसरों तक पहुचाती हैं, जैस हम सब खेल रहे हैं वाक में सभी शब्दों का सही जगे पर प्रयोग करना जरूरी है ताकि हम उसका अर्थ समझ सके जैसे रहा खेल हूँ मैं इस वाक में शब्दों का मेल सही नहीं है और हम इस वाक से बात को ठीक से नहीं समझ सकते इसलिए यह वाक्य गलत है सही वाक्य है मैं खेल रहा हूँ आओ देखें वाक्य कैसे बनती है हम प्लस पड़ प्लस रहे प्लस है हम पड़ रहे है आसमान प्लस में प्लस तारे प्लस जमक प्लस रहे है आसमान में तारे जमक रहे है हमने सीखा कि भाषा के वर्णों के मेल से शब्द और शब्दों के मेल से वाग के बनते हैं जो शब्द होते हैं उनको सही करम में रखने से वाग के बनते हैं वाक बनाने की मुख्य बाते हैं वाक से पूरा अर्थ इस पर स्थोता है वाक के एक निश्चित क्रम में लिखिया पर जैसे हम लिखा कि शब्दों को सही सीक्विंस में वाक में आए शब्दों में लिंग वचन आधिका मेल होता है अब यह भी आपको देखना होता है कि जो है उसमें जो काम हो रहा है या जो पर्चन है उसका क्या लिंग है और किस वचन में उसके according भी वाक को हम बनाते हैं जैसे की जैसे लड़की पढ़ रहा है या गलत वाक के है इसका सही होगा लिंग के इंसार लड़की पढ़ रही है जो आप लोगों ने देखा कि वाक के कैसे बनते हैं आप भी इस तरह बिविन बिविन पकार के वाक्यों को बनाने का अभ्यास करिए धन्यवाद